कहानी की शुरुआत में हमें कुछ तीनेजर्स एक जगह गेमिंग टूनामेंट में पार्टिसिपेट करते हुए दिखाये जाते हैं, जहां जीतने वाले को 10 ग्रैंट्स मिलने वाले थे। उस गेम में सिर्फ दूसरे खिलाडियों को मारना और ज्यादा से जादा पॉइंट उने एक्सपिरियंस के बल पर लीड करने लगता है, जबकि नई लड़की को आगे बढ़ने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। इसलिए वो इंपल्स नाइन नाम के एक एनरजी ड्रिंक की बॉटल को एक ही घूंट में पी जाती है, जिससे कि ना सिर्फ उसे एनरज अचानक एनरजी ड्रिंक की बॉटल जमीन पर गिर कर बिखर जाती है और इसी तरह उसकी जिंदगी भी बिखरने लगती है। सीन शिफ्ट होता है और वो अपने आपको तीन बच्चों की मा के रूप में देखती है। उसका घर बहुत बुरी हालत में था, जहां कोई की कहानी में वैल हर्नांडेज नाम की एक लड़की को दिखाया जाता है, जो कि एक अच्छी FPS गेमर थी और जिंदगी में उसका एक ही सपना था कि वो एक प्रफेशनल गेमर बनकर खुब सारा पैसा और नाम कमाए। वो अपने डिवोस्ट फादर कार्लोस के साथ रहती थ वहां से निकलते ही वैल गाड़ी की पिछली सीट में बैठ कर अपने फॉर्मल कपड़े बदल कर कैजूल पहन लेती है, और इंटर्व्यू की जगा फील्ड आफ फायर नाम के एक गेमिंग टॉर्नमेंट खिलने पहुँच जाती है, दूसरे FPS बैटल रॉयल गेम्स की तर है कि रॉय नाम का एक मज़ा हुआ प्रफेशनल गेमर उस टॉर्नमेंट में सप्राइज अपिरेंस देने वाला है, जिसे सुनकर वो थोड़ा नर्वस हो जाती है, जल्दी ही वो लोग गेमिंग एरिया में पहुच जाते हैं, जहां रॉय अपने फैंस के साथ फोटो जाते हैं और गेम शुरू हो जाता है, गेम की शुरुआत में वैल लीड कर लेती है, लेकिन थोड़ी देर में रॉय उसे आसानी से पीछे छोड़ देता है, वो इतना कॉन्फिडेंट था कि गेम के बीच बीच में वहां मौजूद क्राउड की साथ इंटरेक्ट भी करता रहता था, इसका फायदा उठाकर वैल कुछ पॉइंट्स जमा कर लेती है, और वो जीतने ही वाली थी, लेकिन गेम को फिनिश करने के बजाए, वो रॉय को मार कर गेम से आउट करने के खोशिश करती है, पर उसका दाव उल्टा पड़ जाता है, और रॉय उसे मार कर गेम से बाहर कर देता है, इसके बावजूद वैल फाइनल्स के लिए कौलिफाई कर जाती है, जो कि अगले ही दिन होने वाला था, जब वो अपने बॉइफरेंड के साथ गेमिंग एरिया से निकलने लगती है, तो रॉय वहां पहुँचकर उसकी नकल उतार कर उसको चिढ़ात लेकिन उसके कुछ पूछने से पहले ही, वो आदमी उसके हाथ में अपना बिजनस कार्ट दे कर वहां से चला जाता है, घर पहुचने पर वैल बिना कोई आवाज किये चुपके से अपने रूम में जाने की कोशिश करती है, लेकिन उसके डैड उसे देख लेते हैं, वैल क अपने डैड को समझाती है कि अगले दिन उसके टोर्नमेंट का फाइनल है, जो उसके फ्यूचर के लिए जादा इंपॉर्टन्ट है, पर सभी पेरिंस के तरहा कालोज भी उसे समझाता है कि ऑनलाइन गेमिंग का कोई फ्यूचर नहीं है, लेकिन वैल अपनी जिद पर और उसे ध्यान आता है कि उसने उसे गेम जीतने के सीक्रेट के बारे में बताया था, बदला लेने की तड़प और जीतने की चाहत में वो तुरंत उसके दिये हुए अड्रेस पर जाने का फैसला करती है, जल्दी ही दे गूल्डन सौसर नाम के गेमिंग कैफे में वो और कुछ लोग अपने कम्प्यूटर्स पर विडियो गेम्स खेल कर इंजॉय कर रहे होते हैं, तब ही कोजीमा उसके पास आता है और उसे बैठ कर गेम खेलने के लिए कहता है, वैल को इस बात से हिरानी होती है कि आखिर कोजीमा ने उसे अपना बिजनस कार्ड क्यों दिय पर वो गेम खेलने के लिए बैठ जाती है, वो उस गेम में हाइस्ट लेवल चूज करती है, जिसे कम्प्लीट करना उसके लिए बहुत मुश्किल था, ये देखकर कोजीमा उसे इंपल्स नाइन नाम का एक एनरजी ड्रिंक देते हुए कहता है कि ये कोई मामुली एनरजी ज्रिंक नहीं है और वो चाहे तो उसे ट्राइ करके देख सकती है, ये सुनकर वैल उस ड्रिंक का एक घूट पी लेती है, और अचानक उसके आसपास की सारी चीजें उसे स्लो मोशन में चलती हुई दिखने लगती है, जिसकी वज़ह से उसके लिए वो इंपॉसिबल लग गंटा बीच चुका था, वो उसे ये भी बताता है कि आप जितनी मात्रा में इस एनरजी ड्रिंक को पीएंगे, टाइम भी उसी रेशो के हिसाब से स्लो होता जाएगा, ये कहकर कोजीमा उससे एक बाटल ड्रिंक के बदले 500 डॉलर की डिमांड करता है, जिसे सुनकर वैल उसे लगता है कि टॉर्नमेंट जीतने के लिए एनरजी ड्रिंक का इस्तिमाल करना चीटिंग है, पर तभी कोजीमा के फोन पर रॉय की कॉल आती है, जिससे उसे ये पता चल जाता है कि रॉय भी गेम्स जीतने के लिए उस एनरजी ड्रिंक का इस्तिमाल करता था, इसी पहले वो उस energy drink का एक छोटा सा घूंट लेती है। फिर ultra slow motions की बदौलत वो game में lead करने लगती है। ये देखकर Roy भी impulse 9 का कुछ घूंट लेता है और तेजी से rank spar करते हुए top पर पहुँच जाता है। इससे desperate होकर बिना कुछ सोचे समझे well drink की पूरी bottle पी जाती है जिसके नती वो दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं कि तभी energy drink की bottle जमीन पर गिरकर तूट जाती है। यहां से scene shift होकर वापस उस जगह पहुँच जाता है जहां हम well को एक बिकार से घर में चैर पर एक बच्चे को गोध में लिए बैठा हुआ देखते हैं। थोड़ी ही देर में मेले कुचले कपड़े पहने इवान वहां आता है और बच्चे को सुलाने के बाद उसे तयार होने को कहता है। वैल बहुत confuse थी और अपनी पूरी adult body और अपनी उंगली में wedding ring को देखकर हैरानी से हाफने लगती है। वो थोड़ी राहत पाने का सोच कर नीचे जाती है पर पलक जपकते ही लगबग 12 साल स्किप करके सीधे 2029 में पहुँच गई थी और वो लोग जिस जगह रह रहे थे वो पूरा इलाका चारों तरफ उची दिवारों से गिरा हुआ था जो की वेस्ट लैंड से इस एरिया को अलग करता था। वेस्ट लैंड में डेथ जातरनाक जानवर रहते थे जो इंसानों पर हमला करने के लिए बदनाम थे। इस वज़ा से वहां रहने वाले लोग अलग-अलग शिफ्ट में गेट पर पहरा देते थे। इसके अलावा उसे ये भी मालुम चलता है कि जिन लोगों ने पास्ट में बहुत ज़ादा इंप परा तफरी मची हुई थी। जब कोई अचानक टाइम के बारे में कन्फियूस सा दिखता तब ही उसके पलसर होने या ना होने के बारे में पता चलता था। इसके अलावा उनकी पहचान का और कोई रास्ता नहीं था। इस भयानक बरबादी के लिए लोग पलसर्स को जिम वैल घर आकर सब कुछ ठीक करने की कोशिश करती है कि तभी उसे अपने डैड कारलोस की याद आती है। वो उनके साथ हुई अपनी आखरे मुलाकात को याद करने की कोशिश करती है। और जैसे ही वो अपना सिर्ध दूसरी तरफ खुमाती है तो उसकी नजर टेबल पर उ उसे जाना ही पड़ता है। उसे कई घंटों तक गंदे टॉयलेट्स की सफाई करनी पड़ती है। इस तरह काफे दन बीच जाते हैं और धीरे धीरे वैल को उस उजड़े हुए माहौल में रहने की आदत हो जाती है। एक दिन वो अपने सारे ड्यूटीज खत्म करके अपने बच्चों को स्कूल से लेने के लिए जाती है जहां उसकी बेटी सोफिया उसे एक ड्रॉइंग दिखा कर कहती है कि वो उसकी हीरो है। वैल बहुत ठकी हुई होने के कारण बच्ची के एफ़र्ट्स को एप्रिशेट नहीं करती है। घर पहुँचने पर वो देखती है कि इवान एक बाइसिकल पर बैठा जोर जोर से पैडल मार रहा है। दरस्तल भाँ इलेक्रिसिटी नहीं होने के कारण वो एक गेम खेलने के लिए पावर प्रिड्यूस कर रहा था। वैल अपने फेवरेट गेम फिल्ड अफ फायर को देख कर हैरान रह जाती है। वो अपनी गार्ड की ड्यूटी करना भूल गई थी जिसकी वज़से गेट पर पहरा देने वाले डैन को अंदर आने का मौका नहीं मिल पाया और वो डेथ लिजार्ड का शिकार बन गया। दोनों तुरंत वहां पहुचते हैं जहां डैन की वाइफ वैल पर बहुत गुसा होत इवान उसे प्यार से समझाता है और तसली देता है वैल को महसूस होता है कि वो इस नई दुनिया के लिए फिट नहीं है और इसलिए सब कुछ छोड़कर वो वेस्ट लैंड घूमने का इरादा करती है लेकिन जाने से पहले वो इवान को एक लेटर लिखकर उसे बता देत वो उजाड बिल्डिंग असल में कोजीमा का गेमिंग कैفे दे गूल्डन सौसर था वैल उस कैफे के अंधर जाती है और इदर उदर देखती है कोजीमा को एक काउंटर से निकलते देख उसे हैरानी होती है वो देखती है कि कोजीमा पर उम्र का बिलकुल भी असर नहीं लेकिन उसके पास वैल को उन सारी तकलीफों से चुटकारा दिलाने का प्लान था. कोजीमा इंपल्स नाइन का एक बड़ा बॉटल लाकर उसे पीने को देता है. वो ये भी कहता है कि अगर उसने इसे पी लिया तो वो इस दुनिया में वापस कभी नहीं आएगी क्योंकि वो सेक्ड़ों साल आगे की फ्यूचर में पहुँच जाएगी और तब तक वो इस दुनिया में मर चुकी होगी. कोजीमा उसे ड्रिंक पीते हुए गेम खिलने का सजेशन भी देता है. वैल को या आइडिया पसंद आता है और वो अपना फेवरेट केम फेल्ड आफ फायर खिलने बैट जाती है. पर जब वो इमपल्स नाइन की बॉटल को उठाने के लिए आगे की तरफ चुकती है तो उसकी नजर उस ट्रॉइंग पर पड़ती है जो उसकी बेटी ने उसके लिए बनाया था. वो इमोशनल होकर यादों में खो जाती है. उसे इवान और अपने बच्चों के साथ बिताए सारे खुशकवार पल याद आने लगते हैं. फिर वो एनरजी ड्रिंक पीने का इरादा छोड़कर वापस अपने परिवार के साथ जंदगी गुजारने का फैसला करके अपने घर की तरफ चल देती है. लेकिन गेट पर उसे इवान गार्ड की ड्यूटी करते दिखाए देता है. जो उससे बहुत नारास था. वो उसे अंदर आने से रोग देता है. और वैल से कहता है कि उसने सब को धोखा दिया है. वैल अपनी हर गलती के लिए उससे माफी मांगती है. अभी उनकी बात चल ही रही थी कि उन्हें दूर से गोलियों की आवाज सुनाए देती है. क्योंकि डेथ लिजार्ड उनकी कम्यूनिटी की तरफ बढ़ रहे होते हैं. तब इस बात का खुलासा होता है कि डेथ लिजार्ड दरसल नॉर्मल लोगों का ही एक ग्रूप थ जो इनसानों का मास खाया करता था. उन्हें पास आता देखकर इवान जल्दी से वैल को अंदर कर लेता है और इसी बीच अलाम बजने लगता है. जिससे सभी लोग डर जाते हैं. एक औरत उसे बताती है कि सब लोग खाई की तरफ जा रहे हैं क्योंकि अटैकर्स को रोकने के लिए कोई भी पूरी तरह तयार नहीं था. ये सुनकर उसके दिमाग में एक आइडिया आता है. चूंकि कम्यूनिटी के सारे लोग उसके धोके से नाराज थे इसलिए वो उनके भरोसे को जीतने के लिए एक प्लैन बनाती है. और अपने हस्बंड से कहती है कि वो यहां रहकर डेथ लिजाड्स को जितनी देर तक हो सके रोकने की कोशिश करेगी. इवान उसे छोड़ कर जाना नहीं चाता था पर वो उसे बच्चों की खातिर जाने को कहती है. इस पर वो मान जाता है. फिर वैल इंपल्स नाइन का बड़ा बाटल जिसे वो अपने साथ लाई उसे निकाल कर लड़ाई के लिए तयार हो जाती है. डेथ लिजाड्स गेट पर पहुंचकर हमला बोलने के लिए तयार देखते हैं. कि तब ही वैल को पता चलता है कि डेथ लिजाड्स का लीडर और कोई नहीं बलकि रॉय खुद था. दोनों एक दूसरे के आमने सामने थ रॉय उसे बताता है कि वो रियालिटी में कुछ साल पहले पहुंचा था और अब वो एक जालिम लीडर बन चुका था जो किसी को भी मार सकता है पर उसकी धंकियों का वैल पर कोई असर नहीं पड़ता क्योंकि उसने उसके आने से पहले ही वो एनरजी ड्रिंक पी लिया थ जबूत के लिए वो खाली बॉटल को उसके सामने फेक देती है अचानक वैल स्लो मोशन्स में चली जाती है और गैस के कैनिश्टर पर गोली चला देती है जिससे सारे अटैकर्स हवा में उचल जाते हैं फिर लगातार शूट आउट करते हुए वो सब को खदेड देती है अनफॉचनेटली उसके पेट और कंधे पर गोली लग जाती है जिससे वो जमीन पर गिर जाती है तभी रॉय आकर उस पर गोली चलाता है लेकिन उसका निशाना चूक जाता है इस मौके का फाइदा उठाकर वो उस पर गोली चलाकर उसे मार डालती है इसके बाद वो अप दूसरी तरफ वैल धीरे-धीरे अपनी आखरी सांस ले रही होती है। दोस्तों हमारे Fox Explainer Hindi चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।